नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। राजनीतिक गलियारों की बात करें तो सियासत का कब दाव पलट जाए ये कुछ कहना एक तरीके से जायज नहीं लगता है, क्योंकि राजनीति में ही कहा जाता है कि हर चीज़ जायज़ है और जायज़ उस वक्त साफ दिखता है जबकि आप अगर अनुमान लगाते हो और अनुमान से पलट अगर कुछ हो जाता है। बात हम नीतीश कुमार की लेकर के कर रहे हैं। बीजेपी है जो उन्हें कैप्टन की बात करती है, उन्हें कैप्टन कूल के तौर पर अब देखा जाने लगा है, लेकिन एक तरफ महागठबंधन का कहना है कि वो फिर से एक बार उस महागठबंधन में आएंगे। हालांकि जिस तरीके से जब वो महागठबंधन से अलग हुए थे तो उस वक्त उन्होंने महागठबंधन के साथ साथ राजद पे भी कई आरोप लगाए थे, उनकी वहाँ नहीं सुनी जाती और सुनी भी कैसे जाए जब बड़ी-बड़ी पार्टियां हों। उसके बाद वो बीजेपी में आए, लेकिन एक बार फिर से सियासी के उस गलियारों से आवाज़ आई है कि महागठबंधन में नीतीश जाएंगे। हमारे साथ रणधीरा हैं और आज हम रणधीरा से बात करेंगे। रणधीरा, क्या आपको लगता है वो सियासी की जो सुगबुगाहट आई है वो किधर इशारे करती है?
जी निर्भय, जैसा कि एक बार फिर से रघुवंश प्रसाद सिंह ने ऐसा बयान दे करके बिहार की जो सियासत है उसको गरमा दिया है। दरअसल आज मीडिया से मुखातिब होते हुए रघुवंश प्रसाद सिंह, जो कि राजद के खुद राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश कुमार से और हमारी पार्टी के अंदर अंदर खाने में बात हो रही है और हो सकता है कि सीएम नीतीश आगामी जो विधानसभा चुनाव है उससे पहले राजद के पाले में आ जाए। तो कहीं ना कहीं सीएम नीतीश की पलटने की बात की है रघुवंश प्रसाद सिंह ने। तो ये बड़ी खबर मानी जा रही है क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी और जदयू के बीच इन दिनों काफ़ी जो है विवाद कहें कि एक तरीके से चल रहा है सीएम फेस को लेकर के, तो हो सकता है कि सीएम नीतीश इस डिसीजन को लें और राजद के पल्ले में जाएं और उससे महागठबंधन में शामिल हों। लेकिन इसके साथ ही साथ रघुवंश प्रसाद सिंह ने ये भी कहा कि मैं ये कोई पहली बार दावा नहीं कर रहा हूँ, इससे पहले भी मैं महागठबंधन में आने से पहले ये बयान दिया था, भविष्यवाणी की थी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महागठबंधन में आएंगे और वे आए भी, महागठबंधन भी बना। ठीक इस प्रकार इस बार भी, यानी कि आगामी विधानसभा जो 2020 में होने वाला है, इस बार भी नीतीश कुमार फिर पलटी मार करके महागठबंधन के पाले में आ जाएंगे। उन्होंने बेहद दिलचस्प बात कहा कि बीजेपी जो है वो जदयू को फिनिश करने में लगी हुई है। जो सीएम नीतीश कुमार हैं उनके फेस वैल्यू को फिनिश करने की साजिश रच रही है, इसको सीएम नीतीश खुद बखूबी तौर से समझ रहे हैं, लिहाजा वे महागठबंधन में कभी भी शामिल हो सकते हैं और अंदर खाने में बातें चल रही हैं। तो कहीं ना कहीं निर्भय यहाँ सोचने वाली बात है कि अगर रघुवंश प्रसाद सिंह ने दावा किया है तो इसमें कुछ दम जरूर है, क्योंकि वे राजद के कद्दावर नेता में माने जाते हैं और ऐसे भी जो राजनीतिक बिहार की सरगर्मियां हैं इसको देखा जाए तो ये अनुमान लगाया जा सकता है, कयास लगाया जा सकता है कि सीएम नीतीश इस पे विचार कर रहे हो या उनकी पार्टी इस पे सोच विचार कर रही हो। जी निर्भय।
लेकिन रणधीरा, जिस तरीके से बात करें तो तेजस्वी जो हैं वो सीएम नीतीश पर सीधे वार करते हैं और पलटू चाचा का उन्होंने नाम भी उन्हें दिया हुआ है। लेकिन इस सब बीच जिस तरीके से जब महागठबंधन से नीतीश कुमार दूर हुए थे, उस वक्त उन्होंने सीधे तौर पर राजद को ही जिम्मेदार बताया था, क्योंकि उस वक्त उनका कहना था कि पार्टी जो है उन उनकी बातें लोग नहीं सुनते हैं, जिस तरीके से सरकार में वो सीएम हैं, लेकिन उसके बाद लालू के जो लाल हैं उनकी नहीं सुनते हैं। और एक बार फिर से राजद की तरफ से ये दावा कि नीतीश कुमार महागठबंधन में आने वाले हैं, तो क्या फिर एक बार महागठबंधन में नीतीश कुमार?
निर्भय, इस बात को अगर आप कह रहे हैं कि तेजस्वी हर बार सीएम नीतीश को टारगेट करते हैं या नीतीश कुमार भी तेजस्वी को टारगेट करते हैं, तो इसमें देखा जाए तो बहुत दम नहीं है, क्योंकि राजनीति में जो है सिर्फ सही वक्त का इंतजार किया जाता है, हर कुछ इसमें संभव होता है। इसका उदाहरण खुद हम देख सकते हैं कि जब नीतीश कुमार बीजेपी से अलग थे तो ये बयान दिए थे कि मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो आपने कहा कि दोनों जो हैं दिग्गज नेता आपस में पलटवार वार करते रहते हैं, तो यहाँ पे बेहद ही सटीक बैठता है नीतीश कुमार का वो बयान जो बीजेपी से मिलने से पहले उन्होंने दिया था कि मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। तो कहीं ना कहीं ये कयास लगाया जा सकता है कि नीतीश कुमार जो हैं अपने बयान से मुकर सकते हैं, क्योंकि संभावनाओं की जो राजनीति होती है वो किसी भी तरीके की कयास को खारिज कर देती है और ऐसे में दो दल जरूर मिलते हैं। और देखने वाली बात होगी कि विधानसभा जो चुनाव होगा इसमें राजनीतिक समीकरण किस तरीके से फिट बैठता है। जी निर्भय।
रणधीरा, आपसे एक आखिरी सवाल पूछूंगा। जिस तरीके से महागठबंधन की हम उम्मीद कर रहे हैं कि महागठबंधन एक बार फिर से राजद जदयू वाली होगी, लेकिन पिछले दिनों जब हमने कांग्रेस को लेकर के देखा तो वहाँ उपेंद्र कुशवाहा पहुँचे, वहाँ कांग्रेस के जो प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष हैं वो भी वहाँ रहे। इन सब के बीच एक जो दूसरी दृश्य आ रही है, यानी कि हम, उसके अलावा कांग्रेस और उपेंद्र कुशवाहा जो हैं रालोसपा, ये लोग अपने एक अलग दाव के साथ आगे चल रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से राजद ने महागठबंधन को छोड़ करके राजद ने स्वतंत्र रूप से तेजस्वी को सीएम पद का चेहरा चुन लिया है, उसके बाद क्या लगता है, क्या नीतीश जाएंगे तो उन्हें मुख्यमंत्री या फिर कुछ और उम्मीद की जा सकती है उनके से?
जी निर्भय, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही है, क्योंकि जिस तरीके से महागठबंधन में कांग्रेस और उपेंद्र कुशवाहा की जो हलचलें हैं वो बेहद ही बढ़ गई हैं इन दिनों। अगर ये बात उपेंद्र कुशवाहा की की जाए तो यहाँ पे पहले जानना ये ज़रूरी है कि उपेंद्र कुशवाहा पिछली शनिवार को सीएम नीति सॉरी लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए रांची गए थे और रांची से लौटने के बाद वे बेहद ही सक्रिय हैं और कहें तो महागठबंधन में जो भी हलचलें हो रही हैं उसको बखूबी तौर पे समझते हैं और काउंटडाउन की कोशिश भी करते हैं। दरअसल जो राजद के नए प्रभारी यानी कि फिर से गोहिल को, जब शक्ति सिंह गोहिल को कांग्रेस की कमान मिली तो वे पटना पहुंचे और उस दौरान उन्होंने कहा कि सीएम फेस के लिए वे अभी नहीं बात करेंगे। तो कहीं ना कहीं इशारों में उन्होंने तेजस्वी को नकार दिया, जिससे महागठबंधन में खलबली तो मची, लेकिन इसको काउंटडाउन करने के लिए सीधे उपेंद्र कुशवाहा जो थे वे कांग्रेस के पार्टी पहुँच पार्टी कार्यालय पहुंचे और वहां पे जा कर के उपेंद्र कुशवाहा ने बात की और सभी तरीके से स्थितियों को नॉर्मल करने की कोशिश की। तो कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा ने लालू यादव की दूत बन करके वहां पे काम किया। तो ये एक अंदर खाने में कयास थी कि उपेंद्र कुशवाहा लालू यादव से मिलकर आए हैं, तो काफ़ी कुछ जो सियासी चीज़ें हैं वो सीख करके या फिर लालू यादव से लेकर के आए हैं और उस चीज़ को अप्लाई कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये भी कयास अंदर खाने में लगाया जा रहा था कि जो आगामी विधानसभा चुनाव होगा उसमें महागठबंधन के ओर से एक मुख्यमंत्री का चेहरा होगा और दो उप मुख्यमंत्री का चेहरा होगा, जिसमें उपेंद्र कुशवाहा एक खुद हो सकते हैं उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस से भी एक उप मुख्यमंत्री हो सकते हैं। ऐसी कयासें लगाई जा रही है। लेकिन अब ये देखने वाली बात होगी कि महागठबंधन की सरकार बनेगी तो क्या दो उप मुख्यमंत्री की जगह बनेगी या नहीं। लिहाजा इस इन सारी चीज़ों को लेकर के जो अभी कहें कि उपेंद्र कुशवाहा और कांग्रेस की जो हलचलें बढ़ी हैं, ये इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि आगामी चुनाव में दो उप मुख्यमंत्री जरूर हो सकते हैं। हालांकि इससे इतर बात करें तो मांझी अभी इस दृश्य में कहीं नहीं दिख रहे हैं, तो वे वा, वॉच एंड वेट की स्थिति में है। अब ये देखने वाली बात होगी क्या कुछ महागठबंधन में निकल के आता है। जी निर्भय।
बिल्कुल, बात मांझी की करें तो मांझी अभी दिल्ली में हैं और लंबे समय से लंबे समय के लिए अपने परिवार के साथ गए हैं। उन्होंने वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और अब वो राष्ट्रीय पार्टी के रूप में बात करें तो वो उभरना चाहते हैं, क्योंकि अभी हाल में दिल्ली विधानसभा चुनाव में वो खुद को आजमाना चाहते हैं। इसके साथ साथ उन्होंने झारखंड में भी ऐलान किया है कि झारखंड में भी लगभग हम पार्टी जो है वो तीन से चार सीटों पर लड़ेंगी, जहाँ उनका जनाधार सबसे ज़्यादा होगा और इसके लिए उन्होंने जिम्मेदारी भी दे दी है। लेकिन अगर हमको एक तरफ करके अगर हम बात महागठबंधन की करें तो महागठबंधन की जो स्थिति है वो सबके लगभग सामने है। लेकिन राजनीति, जैसे हम कहते हैं कि राजनीति है तो सब कुछ जायज़ है। बात जिस तरीके से रणधीरा ने अगर छेड़ा है दो उप मुख्यमंत्रियों की, तो इससे कुछ दिनों पहले एक तस्वीर जब यूपी से उभर कर आई थी, वहां भी कुछ ऐसे दृश्य बने थे जब योगी जो कि मुख्यमंत्री के रेस से लगभग 36 घंटों तक बहुत दूर थे, उस बीच कुछ और चेहरे थे जो मुख्यमंत्री के रेस के लिए दौड़ रहे थे। हालांकि 36 घंटों के पहले जो दृश्य था वो और था, और जब बदला तो उस रेस में जो एक हिंदुत्व का चेहरा लेकर उभरने वाले योगी आदित्यनाथ इस तरीके से उभरे और उसके बाद जो सब कुछ बराबर जाके हुआ वो दो उप मुख्यमंत्रियों के साथ हुआ। तो जाहिर सी बात है कि ये उम्मीद अब बिहार में भी की जा सकती है, लेकिन महागठबंधन अगर संभव हो तो। हालांकि इस बीच बीजेपी भी अपनी तैयारियों में है, अंदर अंदर खाने से कई एक कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन अब इस बीच क्या जो स्थिति होगी वो देखने वाली बात होगी, क्या महागठबंधन फिर से वो एकजुट हो पाता है और क्या बिहार में वो जो पहले स्लोगन था फिर एक बार नीतीश कुमार, तो इस बार क्या वो स्लोगन बनेगा कि फिर एक बार महागठबंधन में नीतीश कुमार? तो ये देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है। लेकिन आज अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी ने अपने प्रदेश अध्यक्षों की घोषणा कर दिया है और संजय जायसवाल जो कि पश्चिमी चंपारण से सांसद हैं, उन्हें इस बार बिहार का पदभार दिया गया है और उन्हें बीजेपी ने अपना करता धरता बनाया है, उन्हें बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष चुना गया है। तो वो क्या कुछ करते हैं ये भी देखने वाली बात होगी और जो सारी कयासें हैं वो कयास हम आपको पहुंचाते रहेंगे, इसलिए आप हमारे साथ जुड़े। अगर आप हमारे साथ अब तक नहीं जुड़े हों तो आप हमारे साथ फेसबुक और यूट्यूब के साथ साथ ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। तो वहाँ हमारे चैनल को Subscribe करें, Like करें और कमेंट करें। फिलहाल इतना ही, हमें और अंधेरा को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।